तो लीजिए, शायद थोड़ा सा टाइम वाइज करेक्शन का मूड दिख रहा है। बिल्कुल फ्लैट ओपनिंग आज फिर गिफ्ट निफ्टी दिखाने के इंडिकेशंस देता हुआ। ऐसे में ग्लोब के हाल क्या है? ग्लोब में काफी कुछ एक्शन है, ये अभी भी कुछ लिख रहे हैं, तो मतलब पूरा एक्शन अभी तक का सुबह सुबह का ताजा ताजा सारा समअप करके नीरज जी आपको बता देंगे। वीरू बताएँगे कैसे निफ्टी निफ्टी बैंक में आज मंगलवार के दिन स्ट्रेटेजाइज किया जाए, उनकी रीडिंग क्या है इस कंसोलिडेशन के बीच भारतीय बाजारों में। ये बगल में क्या चल रहा है? अरे वाह, वो बजट कुछ एक्सक्लूसिव के लिए आपसे दिए, पूरा बजट का जामा पहन लिया CNBC Awaaz ने, क्योंकि भाई साहब आज का दिन मिलाऊं तो नौ ट्रेडिंग, दसवां ट्रेडिंग सेशन जब होगा बजट पेश हो रहा होगा, तो सिर्फ नाइन ट्रेडिंग सेशंस दूर है। तो आज से CNBC Awaaz एकदम बजट गियर, कल भी हो चुका था, आज तो और खिला खिला सा नजर आएगा दिन भर ये आयोजन, सारी प्रोग्रामिंग बजट के राउंड वीव्ड है भाई।
बजट वाला
फाइनेंशियल मार्केट के लिए कहा जाता है एनुअल फेस्ट, फेट, शादी, कुछ भी कह लो आप, उस तरह का माहौल रहता है।
दो बजट तो हो गए इस साल, दो बजट हो जाएँगे
इस साल। हाँ, इंटरिम हो गया, ये दूसरा हो जाएगा
और अगले साल शुरू होती है तीसरा।
तो डिवोर्स रेट बढ़ रहा है ना थोड़ा सा। <laughs> ठीक है, ग्लोब का मूड दिखाने के लिए आपने गिफ्ट निफ्टी दिखा दिया था फ्लैट, प्लीज रखिएगा स्क्रीन पे क्विकली एशिया के मार्केट और साथ साथ यूएस। एशिया ठीक है, लार्जली ग्रीन में ही दिख रहा है, शंघाई छोड़ दीजिए, बाकी सारे एशियन पॉकेट्स हरे में है। निक्कई एक परसेंट का उछाल दिखा रहा है, बाकी चाइना के पेरिफेरल मार्केट कमजोर, बाकी सब हरे में। ओवरनाइट यूएस फ्लैट से इन ग्रीन था, फ्लैट से एक चौथाई फीसदी उछाल में था, पर आज सुबह के फ्यूचर्स ज्यादा बेहतर कर रहे हैं। एक चौथाई से एक तिहाई फीसदी फ्यूचर्स मजबूती के साथ ट्रेड कर रहे हैं। तो जो तब और अब की पहली प्लेट है वो दिखा देगी मूड। डाउ फ्लैट सा है, बाकी दोनों पॉकेट में थोड़े बहुत गेन्स हैं और वैसे ही थोड़ा बहुत गिफ्ट निफ्टी भी हरे में ट्रेड करता हुआ। पर नीरज जी, कैसा मूड, कैसा माहौल, कैसे संकेत आज के लिए और क्या खास?
देखिए, न्यू हाइस पे मार्केट है, लेकिन कल डेज हाई से नीचे Intraday में काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन सेकंड हाफ आते आते थोड़ा सा नीचे आए, प्रॉफिट बुकिंग हुई, लेकिन फिर भी अब भले ही पाँच पॉइंट ऊपर हो लेकिन न्यू हाई मान लिया जाएगा। और एक्चुअली नंबर आप देखिए तो पचपन सौ बहत्तर, मुझे लगा था कल छः छप्पन सौ तोड़ देगा एस एन पी, एक संभावना बन रही थी दिन के दौरान, लेकिन नहीं तोड़ पाया। फिर भी double five seven two very high number, क्योंकि जो साल के टारगेट दिए जा रहे हैं लगभग वहाँ पे एस एन पी पहुँच रहा है। तो दोनों इंडेक्स ने, नैस्डैक ने और एस एन पी ने न्यू हाई लगाया। डाउ थोड़ा लैकलस्टर था।
तो जो इस हफ्ते के दो तीन बड़े इवेंट हैं उसमें जो टेस्टिमनी होनी है fed chairman की सीनेट के सामने, कमेटी सामने, तो वो कमेंट्री बहुत इंपॉर्टेंट होगी, उसको लोग सुनेंगे। फिर इसी हफ्ते डब्ल्यूपीआई और सीपीआई भी है, उसको लोग सुनेंगे। और इसके साथ ही फ्राइडे से दिग्गज बैंकों का result, JP Morgan, Wells Fargo, Citi, तो ये सारे इवेंट मार्केट को ड्राइव करेंगे। अब देखिए, बहुत सारे लोगों की चर्चा हम लोगों ने सुनी, सारे लोग ये मान के चल रहे हैं कि आज जो टेस्टिमनी है यहाँ तो फेड चेयर को वही बोलना पड़ेगा जो काफ़ी हद तक उनको
अभी हाल फ़िलहाल में तो स्पीच दिए बेचारे ने,
नहीं, देखिए बाहर सिंपोजियम की स्पीच और सीनेट के सामने बोलने में फ़र्क है। यहाँ झूठ नहीं बोल सकते, ना गोलमोल बातें कर सकते हैं, सीधी सीधी बात।
और यहाँ पे क्रॉस क्वेश्चनिंग भी होती होगी फिर।
अरे बहुत ज़बरदस्त ग्रिलिंग होती है। एक दिन मैंने देखा, अभी कुछ दिन पहले बोइंग के सीईओ की ग्रिलिंग हो रही थी, तो उनकी सैलरी को ही लेकर के <laughs> वो कहते आपको इतनी सैलरी क्यों मिलनी चाहिए जब आप इतनी ख़राब कंपनी चला रहे हो। तो
पर बोइंग बोइंग को क्यों बुलाते हैं, प्राइवेट कंपनीज को क्यों बुलाते हैं?
<laughs> बहुत तगड़ी ग्रिलिंग होती है, किसी को भी बुला सकते हैं वो, तो
एम्प्लॉय बना रहना ठीक है यार।
एम्प्लॉय ठीक है ना। <laughs> तो फेड चेयर की ये कमेंट्री सुनेंगे लोग कि क्या उनको ये भरोसा जगा कि हाँ अब नीचे आ रहा है इन्फ्लेशन तो रेट कट होना चाहिए सितंबर में, तो उसको देखेंगे। प्लस जो नंबर आने वाले हैं वो भी इंपॉर्टेंट और अर्निंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए मार्केट एक बहुत कॉशियस अप्रोच था, बहुत शांत सेशन था कल का, कोई बहुत ज़्यादा उथल पुथल तोड़ फोड़ इधर कुछ नहीं हुई, एक सिंपल सेशन था, हाइस पे जाके बंद हुए। तो अब चूंकि दो पॉइंट भी चलेंगे तो रोज़ नया हाई बन रहा है, तो वैसे ही वहाँ पे हाई बनता हुआ दिखा। कच्चा तेल और गोल्ड नीचे आया कल, कच्चा तेल एक डेढ़ दो डॉलर नीचे आ गया और गोल्ड भी अच्छे खासा नीचे आया। तो क्रूड का नीचे आना इसलिए कि वो बहुत हाई फ्रिक्वेंसी डेटा है, बातचीत है कि साहब सप्लाई बहुत बढ़ रही है, इसलिए वो छियासी सतासी से पचासी के आसपास आ गया। ये बहुत बहुत ज़्यादा बड़ी बात तो नहीं मानता मैं, क्योंकि इस पर मार्केट बहुत रिएक्ट कर नहीं रहा है, ना गोल्ड पर ना क्रूड पे। तो ये कल की स्थिति थी। लेकिन अब थोड़ा सा आपको मैं वार्निंग वाली दो तीन बातें बता देता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
मॉर्गन स्टैनली के चीफ स्ट्रेटजिस्ट ये कहते हैं कि उनको ऐसा लगता है कि 10 परसेंट का US market में करेक्शन आ सकता है। 10 परसेंट काफ़ी होता है, 500 पॉइंट, साढ़े पाँच सौ पॉइंट चेस कर रहे हैं।
हाँ तो अभी तक तो सब भाव को चेज कर रहे थे, ये पहला कोई
तो ये सिर्फ मॉर्गन स्टैनली नहीं कह रहे हैं, गोल्डमैन सैक्स कह रहे हैं कि मुझे एक अगस्त से 15 अगस्त तक का मार्केट बहुत ख़राब लग रहा है, काफ़ी वीक हो सकता है पोस्ट अर्निंग।
ये हमारे पोस्ट बजट वाला मामला।
<laughs> देखो अब आप क्रोनोलॉजी जोड़ रहे हो। तीसरे जो सिटी वाले कह रहे हैं कि अब उतना कॉन्फिडेंस नहीं रह गया है, और जेपी मॉर्गन कह रहे हैं कि मैं बुलिश तो हूं लेकिन कन्विक्शन थोड़ा कम हो रहा है।
हम्म
ये वही चारों लोग हैं जो 2023 से अब तक लगातार गलत पड़े हैं।
अच्छा।
<laughs> ये वही चारों लोग हैं।
हाँ।
तो वाइस फोरमैन। लेकिन चूँकि हाई पे मार्केट तो डर लगना चाहिए और US market में हो सकता है इस बात की थोड़ी बहुत चिंता हो क्योंकि वो जो अपने क्लाइंट को नोट भेज रहे हैं उसमें ये वार्निंग लिख रहे हैं। तो अगर आप इंडिया में भी देखें ना तो बहुत बड़े बड़े दिग्गज जो है थोड़ा सा कॉशियस है इस वक्त, चाहे वो रिदम देसाई हो या मोतीलाल जी के यहाँ के लोग हों, सब थोड़ा सा कॉशियस है कि यार इस समय मार्केट बहुत हाई पे चल रहा है and budget will be the event, उस पर नज़र रखनी चाहिए। तो ये सिर्फ एक आपके दिमाग में रहे, थांबा वाली स्थिति है, बाकी तो मार्केट में अभी तेज़ी का माहौल है।
हाँ नहीं, इस तेजी के बाद तो हम सब समझते हैं थोड़ा सा कॉशन बरतना है, पर कैसे और समझ में नहीं आ रहा, बड़ा मुश्किल है क्या कहाँ पे मुनाफा वसूल हो, कहाँ पे कैश लेके बैठो।
एक्चुअली।
आज भी बहुत बढ़िया स्टॉक स्पेसिफिक आइडियाज तो आपको इस बाजार में मिल ही रहे होंगे। खैर रीजिग करते रहिए, मुनाफा बांधते रहिए, लेकिन अपने कैपिटल को डिप्लॉयड रखिए इंडिया ग्रोथ स्टोरी रिलेटेड। ऐसा नहीं है कि सब एग्जिट करके बैठ जाए, पर हाँ ट्रेडर्स ध्यान रखें, झटके की हो सकता है तैयारी हो रही हो, एलिवेटेड लेवल्स पे हो, यूएस में वार्निंग है। खैर वीरू समझे जाए भाई वो कैसे अप्रोच करेंगे कल।